दोस्तों, बॉलीवुड में कई ऐसे कलाकार भी हुए हैं जो कम समय के लिए पर्दे पर आए, लेकिन उतने वक्त में ही लोगों के दिलों में बस गए। ऐसे ही एक अभिनेता थे shafi inamdar. Shafi inamdar film industry के उन चुनिंदा कलाकारों में से एक रहे हैं जिन्होंने कभी लीड किरदार नहीं निभाया, लेकिन साइड रोल कर उन्होंने खूब पॉपुलैरिटी हासिल की। चलिए आज बात करते हैं shafi inamdar की। shafi inamdar का जन्म 23 अक्टूबर 1945 को हुआ था। साल 1982 में उन्होंने विजेता फिल्म से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की थी। 1983 में आई ब्लॉकबस्टर फिल्म अर्धसत्य में इंस्पेक्टर हैदर अली का किरदार प्ले करके वे सुर्खियों में आए। shafi inamdar को ज्यादातर पुलिस के किरदार में ही देखा गया। सपोर्टिव रोल में भी shafi inamdar की एक्टिंग और डायलॉग डिलीवरी इतनी खूबसूरत हुआ करती थी कि छोटे से सीन में भी वे लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर लेते थे। shafi inamdar ने फिल्म इंडस्ट्री में करीब दो दशकों तक काम किया। उन्होंने विनोद खन्ना के साथ जुर्म, इज्जतदार, फूल बने अंगारे, यशवंत और अकेले हम अकेले तुम जैसी फिल्मों में काम किया था और नाना पाटेकर के साथ उन्होंने यशवंत फिल्म में काम किया और यही फिल्म उनके करियर की अंतिम फिल्म साबित हुई थी। अगर बात करें छोटे पर्दे की तो उन्होंने ये जो है जिंदगी में मुख्य किरदार निभाया था। इसके अलावा वे गुलजार का सीरियल गालिब में भी एक अहम रोल प्ले करते नजर आए थे। पर्दे पर अपनी अदाकारी से सभी का दिल जीतने वाले shafi inamdar ने महज 50 साल की उम्र में ही इस दुनिया को अलविदा कह दिया था। 13 मार्च 1996 को 50 साल की उम्र में उनका निधन हो गया था।